Indian Institute of Space Science and Technology, ये कॉलेज Thiruvananthapuram में है। आज इस कॉलेज के बारे में हम बात करने वाले हैं। क्या इस कॉलेज में फ़ीस नहीं लगती है या फिर लगती है तो कितनी लगती है, इस कॉलेज में कौन-कौन से कोर्स है जो ऑफ़र किए जाते हैं, किस एंट्रेंस एग्जाम के बेस पे आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। आइए एक एक करके हम आपको वो सारी चीज़ें दिखाते हैं, इसमें कौन सा कोर्स आपको ऑफ़र किया जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं एकेडमिक में आपको वो सारे डिटेल मिल जाएंगे, कौन-कौन से कोर्स यहाँ पे आपको ऑफ़र किए जाते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं आप अंडर ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट और पीएचडी के कोर्स आपको यहाँ पे मिलते हैं। एक एक करके हम आपको दिखा रहे हैं इसमें आप किस किस ब्रांच में B.Tech कर सकते हैं या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए आपको कौन-कौन से कोर्स ऑफर किए जाते हैं। आइए एक एक करके हम आपको दिखाते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं B.Tech के लिए आपको दिया हुआ है aerospace engineering, electronics and communication engineering और यहाँ पे फाइव ईयर के लिए डुअल डिग्री आपको दिया हुआ है B.Tech plus master of science. यहाँ पे आप देख सकते हैं कौन-कौन सी ब्रांच है B.Tech के लिए, इसका प्रोसेस क्या है वो भी हम आपको बताने वाले हैं, इसमें एडमिशन कैसे ले सकते हैं। यहाँ पे आपको सीट मैट्रिक्स दी हुई है, किस ब्रांच में कितनी सीटें हैं और किस कैटेगरी में वो सीटें हैं, आप एक एक करके यहाँ पे इसकी पूरी डिटेल देख सकते हैं। जेई एडवांस के बेस पे आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे दिया हुआ है UG admission is based on JEE advance के स्कोर कार्ड पे आप यहाँ पे एडमिशन ले सकते हैं। अगर आप जेई एडवांस में अपीयर हुए हैं तो यहाँ पे इस कॉलेज की वेबसाइट पे इसका फॉर्म है, इसका फॉर्म भर के आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। B.Tech में कितनी फ़ीस इसमें लगती है यहाँ पे एक एक करके हम आपको दिखाते हैं। ये 2022 का है, 21-22 का, तो इसके अप्रॉक्स ही आपकी फ़ीस लगने वाली है। एक एक करके आप यहाँ पे देख सकते हैं। जो आपको वन टाइम डिपॉजिट करनी होगी, यहाँ पे एक एक करके पूरी डिटेल दी हुई है, वो टोटल नाइन थाउजेंड रुपीज़ है जो आपको वन टाइम डिपॉजिट करनी होगी एडमिशन के टाइम। उसके बाद जो पर सेमेस्टर की आपकी फ़ीस लगने वाली है वो sixty seven thousand nine hundred fifty rupees है। इसके बाद आपको जो हॉस्टल और मेस के चार्जेस देने होंगे, यहाँ पे उसकी पूरी डिटेल दी हुई है, twenty three thousand seven hundred fifty ये पर सेमेस्टर आपको देना होगा। इसके अलावा आपकी जो फीस माफ़ होने वाली है वो किस कैटेगरी में किसकी फ़ीस माफ़ होने वाली है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। आपको जो ट्यूशन फीस आपका दिया हुआ है, यहाँ पे ट्यूशन फीस है सिक्सटी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड और यहाँ नीचे आपको दिया हुआ है किसकी फ़ीस माफ़ होने वाली है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सिक्सटी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड किसकी फ़ीस लगने वाली है। पाँच लाख या पाँच लाख से कम जिनकी इनकम है उसको बीस हज़ार आठ सौ पचास जो ट्यूशन की फ़ीस है वो देनी होगी और एक लाख से कम जिसकी इनकम है उसका फ़ीस नहीं लगने वाला है।
यहाँ पे एस सी, एस टी और जो भी डिसेबिलिटी वाले स्टूडेंट है उनकी फ़ीस नहीं लगने वाली है। इसी तरह से आप यहाँ पे M.Tech में भी देख सकते हैं। यहाँ आप M.Tech में देख सकते हैं, M.Tech के लिए आपको कौन-कौन सी ब्रांच दी हुई है, यहाँ पे उसका पूरा डिटेल दिया हुआ है। एक एक करके आप देख सकते हैं M.Tech में आप किस में किस में एडमिशन ले सकते हैं, इसकी पूरी डिटेल यहाँ पे दी हुई है। M.Tech में एडमिशन लेने का जो प्रोसेस है वो भी हम आपको दिखाते हैं। M.Tech में फ़ीस कितनी देनी होगी वो भी हम आपको दिखाते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो एडमिशन का प्रोसेस है 2024 admission to PG program is through CCMT के बेस पे यहाँ पे एडमिशन होने वाला है। अगर आपको इससे ज़्यादा कुछ और इंक्वायरी चाहिए तो यहाँ पे आप कॉलेज में डायरेक्टली कॉल करके पूरी डिटेल ले सकते हैं। यहाँ पे उसके बारे में पूरा डिटेल दिया हुआ है, ईमेल आईडी दिया हुआ है, फ़ोन नंबर दिया हुआ है, तो इसके बारे में आप पूरा डिटेल ले सकते हैं। इसकी वेबसाइट भी दी हुई है, वहाँ पे भी जाके आप चेक कर सकते हैं। इसमें जो फीस लगने वाला है वो भी हम आपको दिखाते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो M.Tech की फ़ीस लगने वाली है वो कितनी होने वाली है। वन टाइम जो आपको फ़ीस देना होगा वो टेन थाउजेंड रुपीज़ है और इसकी जो ट्यूशन फ़ीस है वो पैंतीस हज़ार रुपये है। यहाँ पे आपको जो पर सेमेस्टर की फ़ीस देनी होगी वो forty thousand four hundred fifty rupees है और इसके साथ जो आपको हॉस्टल का देना होगा यहाँ पे आप देख सकते हैं twenty six thousand seven hundred fifty rupees आपको हॉस्टल के साथ देना होगा। और यहाँ पे भी एस सी, एस टी और जो फिजिकल कैंडिडेट हैं उनका फ़ीस नहीं लगने वाला है। एक एक करके आप यहाँ पे पूरी डिटेल देख सकते हैं। इसके बाद अगर आप ये देखना चाहें कि इसका प्लेसमेंट क्या होता है वो भी हम आपको दिखाते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके प्लेसमेंट के बारे में भी पूरी डिटेल दी हुई है। M.Tech का, B.Tech का यहाँ पे पूरा डिटेल दिया हुआ है, आप एक एक करके देख सकते हैं। ये है 2023 का, 2023 में जिन बच्चों का प्लेसमेंट हुआ है उसका रिकॉर्ड यहाँ पे दिया हुआ है, एक एक करके आप देख सकते हैं। ये M.Tech का प्लेसमेंट रिकॉर्ड है। यहाँ पे नंबर ऑफ स्टूडेंट भी दिया हुआ है, किस कंपनी में गए हैं, सैलरी उनकी क्या थी, उसका पूरा डिटेल दिया हुआ है। एक एक करके आप देख सकते हैं, ब्रांच वाइज आपको पूरा डिटेल मिल जाएगा। और इसके बाद यहाँ पे आपको B.Tech के लिए दिया हुआ है जो एवरेज सैलरी है, मीडियम सैलरी आप देख सकते हैं, मैक्सिमम सैलरी देख सकते हैं कितनी गई हुई है एम B.Tech के लिए और किस ब्रांच के कितने बच्चों का प्लेसमेंट हुआ है, इसकी भी पूरी डिटेल यहाँ पे दी हुई है। अगर आपको इससे ज़्यादा और कुछ जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप फॉलो करके आप पूछ सकते हैं।